सब इसारे निता हम उजोद हैं, लेकिन आपके प्रदेस के प्रभारी ही नजर नहीं आरहे है बॉड़ाई मेटें करके होंगे, आम जनता या वर्कर जो से मिल ले होंगे बाहर में वज्म पर तो थे, लेकिन उसके बाद मज़र नहीं है आपको खोज रहे है कि खोज रहें जनता के लोगना है जनता के सारे मौझा मौझब है लेकिन आपके प्रदेश के प्रभारी यही नजर नहीं आ रहे हैं प्रभारी मीटिंग करके होंगे आम जनता या वरकर्ड जो उसे मिल रहें और तो होगे बाहर मैंवार उसके बाथ नहीं रहा है लकुर्फ रहे हैं जनता के लोग न है। जनता के आदमी जनता सिंटी मिल रहा हों है। और ठुटी बोलना नहीं चाहिए है। बहुत मेरे अध्यक्ष लभ्मे लटके हैं उसी मों छुप गये होंगे मेरे अध्यक प्रवारी जी जी में बड़ा अन्मन थी संक्ठन का काम डिसाइड नहीं हो पर कोई अन्मन नहीं है दोनों में बहुत ही कॉर्डियल सम्मंध है और बहुत पुराना रिष्टा है और घर म यह अपनें भी रहता है तो कभी कभी उलट पुलट होते रहता है वह जो अगर आपको कुछ पता भी चले चला होगा डिफरेंसे यह प्रेम बला डिफरेंसे जोगा वह लड़ाय की बात नहीं पूरा पूरा कॉडिनेशन है उन लोग में भी और मैं समझता हूँ बिहार के जितने जिला ध्यक्ष हैं सभी अपने अगर माली को बहु जगत था उनसे भी आगरा करता हूं मंच से भी किये हैं अभी भी कर रहे हैं घर के मुख्या का दैवित होता है सवों को मिला के चलने का इसलिए वो जुकना सिखें और पार्टी का काम करना सिखें नहीं अखले जी ने अखले जी तो बहुत जुग गया है अगर कहीं आपस में मतभेद हो तो उसको दूर करना जिला के मुख्या का काम है प्रभारी जी ने कहा कि वो तो पहले नेता ही नहीं मानते थे अखलेस जी को अब मेहनत कर रहे हैं तो नेता बन सकते हैं नहीं नहीं में वो मित्रबत हैं वो कुछ कह सकते हैं आप सुन रहे थे मदन महंजा को पूर्व परदेश अधक्ष मदन महंजा का रहे थे कि जो भी थोड़ी सी खिच तान थी परदेश अधक्ष और परदेश के प्रभारी में के बीच वो अब खत्म हो गई है और जिला अधक्षों के नाम की घुशना हो चुकी है आगे भी